हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में देखेंगे कि डिजिटल Megger से टेस्टिंग कैसे किया जाता है, Megger का यूज कैसे करना है, केबल का Megger लेने से पहले किन चीजों का ध्यान रखना पड़ता है, Megger से कितने देर तक टेस्टिंग करना चाहिए तो हमें प्रॉपर रीडिंग मिलेगी, कितने टाइप के Megger आते हैं, सबसे इंपॉर्टेंट कि केबल का कितना Megger वैल्यू आना चाहिए तो केबल सही है या खराब है हमें पता चलेगा, और एक केबल में कितना रीडिंग लेना पड़ता है Megger से, ये सारी चीजें देखेंगे। तो पूरी इंफॉर्मेशन के लिए वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, दो टाइप के Megger आते हैं। First is analogue type megger, second is digital type megger. Analogue type वाला जो Megger होता है उसको हम लोग मैनुअल Megger भी बोलते हैं। जैसा कि आप लोग फोटो में देख सकते हैं, ये मैनुअल Megger है। मैनुअल Megger के अंदर हम लोग हैंडल का यूज करते हैं Megger लेने के लिए, मतलब ये हैंडल को रोटेट किया जाता है Megger वैल्यू लेने के लिए। और दोस्तों, जो डिजिटल टाइप वाला Megger होता है उसको हम लोग इलेक्ट्रॉनिक टाइप वाला Megger भी बोलते हैं। डिजिटल Megger में हमें खाली बटन को प्रेस करना पड़ता है Megger वैल्यू लेने के लिए, और वहीं पे जो एनालॉग वाले मीटर होते हैं वहां पे हमें हैंडल को रोटेट करना पड़ता है। लेकिन दोस्तों, आज के टाइम पे एनालॉग वाले जो Megger होते हैं उनका बहुत ही कम यूज किया जाता है, क्योंकि उनकी रीडिंग उतनी एक्यूरेट नहीं आती है। वहीं पे जो डिजिटल वाले जो मीटर होते हैं उसकी रीडिंग एक्यूरेट होती है। दोस्तों, Megger को ओहम मीटर भी बोलते हैं। Megger का यूज रेजिस्टेंस को मेजर करने के लिए किया जाता है, नॉर्मल रेजिस्टेंस को मेजर करने के लिए नहीं दोस्तों, इंसुलेशन रेजिस्टेंस को मेजर करने के लिए Megger का यूज किया जाता है। इसके लिए दोस्तों इसको IR test भी बोलते हैं, इंसुलेशन रेजिस्टेंस टेस्ट। दोस्तों, ये डिजिटल Megger है और ये उसके प्रोब्स हैं, मतलब वायर्स हैं। इन वायर की सहायता से हम लोग टेस्टिंग को करते हैं। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, Megger के ऊपर लिखा हुआ है हजार वोल्ट एंड 200 मेगा ओहम। दोस्तों, ये जो Megger है वो हजार वोल्ट डीसी जनरेट करता है और 200 मेगा ओहम तक के रेजिस्टेंस को मेजर कर सकता है। दोस्तों, और भी बहुत से टाइप के Megger आते हैं जिनका Voltage ज़्यादा होता है और उनकी रेजिस्टेंस को मेजर करने की रेंज भी ज़्यादा होती है। जैसे कि 2000 वोल्ट वाले Megger, 2500 वोल्ट वाले Megger, 5000 वोल्ट वाले Megger भी आते हैं जो कि गीगा ओहम तक के रेजिस्टेंस को मेजर कर सकते हैं। बट दोस्तों, 1000 वोल्ट से ऊपर के जो भी Megger आते हैं वो एच टी केबल या तो एच टी इंस्ट्रूमेंट को चेक करने के लिए यूज किया जाता है। 1000 वोल्ट से ऊपर वाले जो Megger होते हैं उनसे एल टी केबल को चेक नहीं किया जाता है, नहीं तो एल टी केबल खराब हो जाएगा। तो दोस्तों, स्टार्ट करते हैं केबल को चेक करना। जैसा कि दोस्तों आप लोग देख सकते हैं, ये 3.5 कोर इंटू 35 स्क्वायर एम एम का केबल है, जिसको मैंने अच्छी तरीके से छील दिया है, जिससे कि मैं आप लोगों को अच्छे से Megger दिखा सकूं कि कैसे Megger रीडिंग लिया जाता है। बट दोस्तों, Megger करने से पहले कुछ चीजों का ध्यान रखना पड़ता है, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जैसा कि केबल का Megger करने से पहले केबल के जो दोनों साइड होते हैं उनके टर्मिनल खुले होने चाहिए, मतलब केबल में जो लग लगा होता है उसे हमें ब्रेकर से डिस्कनेक्ट करना है। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, इस प्रकार से हमें केबल को अलग करना है ब्रेकर से या तो बस बार से। अगर केबल को हम लोग डिस्कनेक्ट नहीं करेंगे तो केबल का Megger प्रॉपर तरीके से नहीं आएगा और हो सकता है कि जो केबल के साथ इंस्ट्रूमेंट कनेक्ट हो वो खराब भी हो जाए, क्योंकि दोस्तों Megger 1000 वोल्ट डीसी जनरेट करता है। इसके लिए दोस्तों केबल के दोनों साइड को डिस्कनेक्ट करना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। दोस्तों 4 कोर या 3.5 कोर वाले जो केबल होते हैं उसमें हमें टोटल 10 रीडिंग लेना पड़ता है, जैसे कि रेड एंड अर्थिंग के बीच में, येलो एंड अर्थिंग के बीच में, ब्लू एंड अर्थिंग के बीच में, न्यूट्रल एंड अर्थिंग के बीच में, रेड एंड न्यूट्रल के बीच में, वाई एंड न्यूट्रल के बीच में, बी एंड न्यूट्रल के बीच में, आर और वाई के बीच में, वाई एंड बी के बीच में एंड बी एंड are के बीच में। तो टोटल दोस्तों हमें ये 10 रीडिंग लेना पड़ता है। दोस्तों Megger का वैल्यू कितना आना चाहिए वो देखने से पहले हम लोग देख लेते हैं कि Megger लिया कैसे जाता है। दोस्तों जो हमारा Megger है उसके अंदर जो हमारा रेड वाला वायर है उसको रेड वाले होल में डालेंगे और जो ब्लैक वाला वायर है उसको ब्लैक वाले होल में डालेंगे। पहले हमें चेक करना है कि हमारा Megger प्रॉपर तरीके से वर्क कर रहा है कि नहीं कर रहा है। तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, ये जो Megger के दो प्रोब निकले हैं उसको आपस में शॉर्ट करेंगे। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं मैंने शॉर्ट कर दिया है दोनों को। फिर दोस्तों टेस्ट बटन को दबा के देखना है कि हमारा Megger कितना वैल्यू शो कर रहा है। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे जीरो जीरो मेगा ओहम दिखा रहा है, मतलब हमारा Megger इस टाइम पे एकदम परफेक्टली वर्क कर रहा है। तो अभी हम लोग केबल का टेस्टिंग स्टार्ट करते हैं। जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया था कि हमें 10 रीडिंग लेना होता है एक केबल से, तो पहले हम लोग क्या करेंगे, रेड फेस एंड अर्थिंग का टेस्टिंग करेंगे। तो क्या करना है दोस्तों, एक वायर को हमें रेड फेज में कनेक्ट करना है और एक वायर को हमें अर्थिंग में कनेक्ट करना है। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं मैंने एक वायर को रेड फेज में कनेक्ट कर दिया और एक वायर को आर्मर में कनेक्ट कर दिया है। Megger रीडिंग लेके देख लेते हैं दोस्तों। ये जो टेस्ट बटन है इसको दबा के रखना है तो हमें Megger रीडिंग मिलेगी। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं स्टार्टिंग में हमें कुछ वैल्यू दिखाई, उसके बाद अभी हमें 1 दिखा रहा है लेफ्ट साइड में। ये दोस्तों क्या इंडिकेट कर रहा है, इसका मतलब है दोस्तों रेड फेस एंड अर्थिंग के बीच में जो रेजिस्टेंस है वो 200 मेगा ओहम से ज्यादा है। ये जो मेरा मीटर है वो 200 मेगा ओहम तक ही रीडिंग मेजर कर सकता है, उससे ज्यादा रेजिस्टेंस को ये Megger मेजर नहीं कर सकता। इसके लिए 1 शो कर रहा है लेफ्ट साइड में। दोस्तों इन केस मान लो कि मैंने ये टेस्ट बटन को प्रेस किया और मेरा रीडिंग कैसे शो कर रहा है, 10, 20, 30, धीरे धीरे इंक्रीज हो रहा है, 40, 50, ऐसे ऐसे करते करते इंक्रीज हो रहा है। तो मुझे कितने देर तक टेस्ट बटन को दबा के रखना है? ऐसे केस में दोस्तों हमें टेस्ट बटन को 30 सेकेंड से लेके 1 मिनट के बीच में दबा के रखना है। मतलब 30 सेकेंड से ऊपर और 1 मिनट के बीच में हम कहीं भी रीडिंग को नोट डाउन कर सकते हैं। जैसे कि मान लो कि मैंने टेस्ट बटन को 30 सेकेंड तक दबा के रखा तो मुझे कुछ रीडिंग शो कर रही है, जैसे कि 110 मेगा ओहम रीडिंग शो कर रही है। तो 30 सेकेंड क्रॉस होने के बाद मैं नोट डाउन कर लूंगा कि आर एंड अर्थिंग के बीच में जो रेजिस्टेंस मिला है मुझे वो 110 मेगा ओहम मिला है। और जो हमारा केस है, जैसा कि मैं टेस्ट बटन को दबाता हूं तो कुछ ही देर में दोस्तों 1 शो करने लगता है लेफ्ट साइड में।
तो इस केस में मुझे पाँच सेकंड तक कम से कम Megger लेना है, मतलब पाँच सेकंड तक टेस्ट बटन को दबा के रखना है और जो भी रीडिंग आएगी वो नोट डाउन कर लेना है। तो जैसे अभी मेरे केस में आर एंड अर्थिंग के बीच में कितनी रीडिंग आई, 200 मेगा ओम से ज़्यादा की आई। तो दोस्तों कितना मेगा ओम आएगा तो मेरा केबल सही है वो कैसे मैं पता चलेगा। पहले दोस्तों मैं आप लोगों को 10 रीडिंग लेके दिखाता हूँ, उसके बाद मैं आप लोग को बताऊंगा। फर्स्ट रीडिंग तो हो गई आर एंड अर्थिंग के बीच में। सेकेंड रीडिंग लेना है मुझे येलो एंड अर्थिंग के बीच में। तो मैं आर वाले जो फेज है वहां से वायर को निकालूंगा, येलो वाले फेज में वायर को कनेक्ट कर दूंगा। फिर हम टेस्ट बटन को दबा के देखेंगे। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं वापस यहाँ पे लेफ्ट साइड में मुझे वन शो कर रहा है, मतलब अर्थिंग एंड येलो के बीच में भी मेरा जो रेजिस्टेंस है वो 200 मेगा ओम से ज़्यादा है। फिर दोस्तों मुझे लेना है ब्लू एंड अर्थिंग के बीच में, तो मैं ब्लू वाले फेस में कनेक्ट करूंगा, टेस्ट बटन को दबाएंगे। वापस मुझे रीडिंग लेफ्ट साइड में वन शो कर रही है। फिर दोस्तों मुझे न्यूट्रल एंड अर्थिंग के बीच में लेना है, तो हम लोग ये जो प्रोब है इसको न्यूट्रल में कनेक्ट कर देंगे। टेस्ट बटन को दबाता हूँ। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं लेफ्ट साइड में वन शो कर रहा है। फिर दोस्तों हमें रेड एंड न्यूट्रल के बीच में Megger लेना है, तो मैं क्या करूंगा, इसको रेड में कनेक्ट करूंगा। टेस्ट बटन को दबाएंगे। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं लेफ्ट साइड में वन शो कर रहा है। फिर दोस्तों मुझे येलो एंड न्यूट्रल के बीच में लेना है, वापस टेस्ट बटन को दबाएंगे। लेफ्ट साइड में वन शो कर रहा है। फिर ब्लू एंड न्यूट्रल के बीच में लेना है, टेस्ट बटन को दबाएंगे। वापस लेफ्ट साइड में वन शो कर रहा है। दोस्तों अब तीन रीडिंग रह गई है। अभी हमें जो नेक्स्ट रीडिंग लेनी है वो आर एंड येलो फेज के बीच में लेनी है। तो मैं एक प्रोब को येलो फेज में कनेक्ट कर दूंगा और दूसरे प्रोब को रेड फेज में। टेस्ट करके देख लेंगे। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं लेफ्ट साइड में वन शो कर रहा है। फिर दोस्तों वाई एंड बी के बीच में लेना है, तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं एक प्रोब को मैंने वाई पे कनेक्ट किया है, एक प्रोब को बी पे कनेक्ट किया है। टेस्ट बटन दबाएंगे। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं वन शो कर रहा है लेफ्ट साइड में। फिर दोस्तों मुझे बी एंड आर के बीच में लेना है, ये मेरी लास्ट रीडिंग है। टेस्ट बटन को दबाएंगे।
जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, अभी लेफ्ट साइड में वन शो कर रहा है। दोस्तों टोटल मैंने दस रीडिंग ले ली है। मुझे जो सारे दस रीडिंग मिले हैं वो मेरे 200 मेगा ओहम से ज़्यादा मिले हैं। दोस्तों Megger को डिस्कनेक्ट करने के टाइम पे कुछ चीज़ों का ध्यान रखना है। जैसा कि दोस्तों आप लोग देख सकते हो, Megger को मैंने डिस्कनेक्ट कर दिया है, बट मैंने अभी भी मेरे केबल को टच नहीं किया है। केबल के कंडक्टर पार्ट को टच करने से पहले हमें केबल को डिस्चार्ज करना है। तो क्या करना है दोस्तों, ऐसा एक वायर ले लेना है जिससे हमें शॉर्ट करना है। अर्थिंग पे लगाया, फिर बी फेज में, वाई फेज में, रेड में, न्यूट्रल में, इनको आपस में भी ऐसे शॉर्ट करना है। ऐसा दोस्तों हम लोग क्यों कर रहे हैं, क्या होता है दोस्तों, जैसे कि ये जो मेरा केबल है ये खाली 10 मीटर का केबल है, तो ये उतनी एनर्जी स्टोर नहीं कर पाया। बट दोस्तों जो 100 मीटर के केबल, 200 मीटर के केबल होते हैं, उसमें जब हम Megger लेते हैं तो ये क्या करते हैं, अपने अंदर कुछ एनर्जी स्टोर कर लेते हैं, जिसकी वजह से अगर हम इनको टच करेंगे तो हमें शॉक लगता है। इसके लिए दोस्तों केबल को टच करने से पहले हमें केबल को डिस्चार्ज करना है। जैसा कि मैंने अभी केबल को शॉर्ट करके डिस्चार्ज कर दिया, जैसा कि आप लोगों ने देखा भी, तो इस तरीके से इसे डिस्चार्ज करना, उसके बाद हम लोग इसको हाथ लगा सकते हैं। जैसे कि अभी मैं इसको हाथ लगा के आपको दिखा दिया। दोस्तों हम लोगों ने सारी रीडिंग ले ली। अब मुझे कैसे पता चलेगा कि मेरा केबल सही है या खराब है, मतलब कितने मेगा ओहम तक वैल्यू आनी चाहिए Megger की, तो हमारा केबल सही है या खराब है हमें पता चलेगा। जैसा कि दोस्तों आप लोग देख सकते हैं ये एलटी का केबल है, मतलब इसके अंदर से हम लोग 415 वोल्ट या तो 230 वोल्ट का सप्लाई यूज करेंगे। तो जो हमारे एलटी के केबल होते हैं, लो टेंशन के केबल होते हैं, उनका जो Megger वैल्यू है वो 100 मेगा ओहम से ज्यादा आना चाहिए। मतलब मेरी जो दसों रीडिंग आई है वो 100 मेगा ओहम से अगर ज्यादा है, इसका मतलब मेरा केबल सही है, एकदम परफेक्ट है। और दोस्तों वहीं पे Megger वैल्यू मेरा 100 ओहम से नीचे आता है तो मेरे केबल में कुछ तो फॉल्ट है। इनकेस ऐसा भी हो सकता है दोस्तों कि 60 मेगा ओहम, 70 मेगा ओहम के आसपास रीडिंग आ रही है तो भी मेरा केबल वर्क करेगा, बट दोस्तों उसकी लाइफ बहुत कम होगी। बट दोस्तों एज पर Electrical रूल जो एलटी केबल है उसका Megger वैल्यू 100 मेगा ओहम से ज्यादा आना चाहिए। मैं दोस्तों आप लोगों को एक फॉल्ट कंडीशन क्रिएट करके दिखाता हूं, तो उस केस में मेरा Megger कैसे शो करेगा रीडिंग। तो दोस्तों फॉल्ट कंडीशन क्रिएट करने के लिए मैंने बी फेस को फॉल्टी बना दिया है, मैंने केबल को छील करके आर्मर से जोड़ दिया है। तो इन केस जैसे क्या होता है कि मेरा केबल सब कुछ सही दिख रहा है, बट दोस्तों अंदर से कहीं से ये ब्रेक हो गया है, जो इसका इंसुलेशन है वो ब्रेक होके मेरे आर्मर पर टच है, या तो ये जो आर्मर है ये तोड़ के इसके अंदर घुस गया है, तो मुझे कैसे पता चलेगा कि मेरा केबल खराब है और कौन सा फेस खराब है। तो जैसे कि मैं पहले क्या करता हूँ, मेरा अर्थिंग एंड रेड के बीच में का Megger लेता हूँ। Megger लेंगे, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं लेफ्ट साइड में वन शो कर रहा है, मतलब मेरा आर फेस तो एकदम बरोबर है।
फिर क्या करूंगा, वाई फेज को एक बार चेक कर लेता हूं। वाई फेज में भी दोस्तों आप लोग देख सकते हैं लेफ्ट साइड में वन शो कर रहा है, मतलब मेरा वाई फेज भी एकदम बरोबर है। अब दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, बी फेज को चेक करेंगे। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे अभी जीरो जीरो मेगा ओहम दिखा रहा है, मतलब मेरा ये जो बी फेज है ये कहीं तो ब्रेक होके अर्थिंग के साथ कनेक्ट हो गया है। तो Megger लेने से मुझे ये पता चल गया कि मेरा ये जो बी वाला फेज है ये कहीं तो फॉल्टी है, तो इस केबल को मैं यूज नहीं कर सकता, ये केबल खराब हो गया है। दोस्तों एलटी केबल के लिए मिनिमम Megger वैल्यू कितना आना चाहिए, 100 मेगा ओहम से ज्यादा होना चाहिए। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही देखेंगे। मैंने और भी बहुत से टॉपिक के ऊपर वीडियो बनाया है कि जैसे कि सब स्टेशन क्या होता है, सब स्टेशन में कौन-कौन से इक्विपमेंट यूज होते हैं, एलटी लाइन एचटी लाइन क्या होती है, वीसीबी वैक्यूम सर्किट ब्रेकर को कैसे ऑन ऑफ किया जाता है, एसीबी एयर सर्किट ब्रेकर को कैसे ऑन ऑफ किया जाता है। तो और भी मैंने बहुत सी टॉपिक के ऊपर वीडियो बनाया है, आप लोग अपना नॉलेज इंप्रूव करने के लिए वो वीडियो देख सकते हैं। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग। आप लोगों को ये वीडियो कैसी लगी प्लीज़ मुझे लाइक करके एंड कमेंट करके जरूर बताएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।